हलो दोस्तों आज मैं आया हूँ चंडेगर 34 सेक्टर एक्जिबिशन ग्राउंड में हर साल की तरह इस साल भी यहां पर मेले का अयोजन किया गया है कैनेडा आउटलाइन वाला यहां लुक दिया है 50 फीज एंट्रिफी है आईए जलते अंदर गाइज यह देखो अंदर से कि यह देखो यह आईफल टावर बनाया हुआ है यहां मुझे यह पार्ट काफी अच्छा लग रहा है यहां पर चुट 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 टॉइज और बगवान की मूर्तियों भी हैं और यहां मुझे बजरंग वली जी काफी लग रहा है यहां से बजरंग वली जी को अपने घर लेके जाने वाला हूँ आईए अब चलते हैं आगे यह गेमिंग जोन में मैं आगया हूँ यहां पे रिंग वली है मैं अब जो जो भी रिंग जो समान के वर पड़ती है तो यह समान आपका हो जाता है यह देखों भी यह ट्राइ कर रहे हैं बट इसी समान के उपर जाने रहा है तो सोचा मैं भी ट्राइ कर लूँ 50 पीज के 5 रिंग है 100 के 10 रिंग है तो मैंने 50 पीज के 5 रिंग ले लिए क्योंकि मुझे अपनी किस मतलब ज्यादा बरोसा नहीं है यह ट्राइ करताँ अ को जाने रहा है अब फिर से ट्राइ करता हूं नहीं अग्छिलिए मेरी नजर दोसों वाले बोक्स के उप्र हैं भट नहीं जाने रहा है यह पर फिर से ट्राइ करता हूं अब मेरे पास यह दो बचे हैं अब देखते हैं लास्ट ट्राइग अब यार बिल्कुल थोड़ा सा बचा बट नहीं नहीं होपाएगा मिरसे यह यहां पर नेक्स्ट गेमिंग जोन है बच्चों के लिए बहुत अच्छा प्लेस है यहां पर गन से आपको शॉट लगाना है यहां पर समान के उपर माचिस रखी हुई है इस माचिस पर शॉट अब जैना है जिस पर भी आपने शॉट लगा दिया है ऊवाल असमान आपका हो जाएगा यह दो को बहुत थे जबाएा अब देखते हैं चोटी बहाई देखते हैं निशाना लगा पाता है है मैंऊ कि यहां पे और भी गेमिंग जोन बहुत हैं आपर बच्चों के खालने क यहां पर डे में मेरे सुझेशन यहां कि अब आपको अगर मेले में आना है तो आपको 6-7 वजे के बाद यहां पर आना चाहिए तब यहां पर लाइट जलने रहे हैं इसमें लाइट इस बहुत अच्छा बनाया हुआ है मैं आपको बाद में भी दिखा हूँगा यह देखो बच्चों हेलने की इतनी चीज़े गया है बच्चे यहां पर मसत रहते हैं यह देखो अब एक्चली रशियां पर कम है थोड़ी देर बाद बहुत जार रश हो जाए गया है यह बच्चों के लिए स्विमिंग फूल बनाया हुआ यहां के बच्चे पूरा एंज्जोई बनाया हुआ है अब बनाया हुआ है यह दो आपको भी आप आना चाहिए अब यह दीश दीन और रहेगा बीश कर दिन और रहेगा दीवाली तक रहता है तो फाइनली खाने का टाइम आ गया है खाने में मुझे पान बहुत अच्छे लगते हैं तो यहां पे पान भाहिया ने से जाये हुआ है तो फाइनली मैंने एक पान ले लिया है यह राइट साइड वाला फेस्टिवल हैं यहां पे दो फेस्टिवल एक लेफ्ट साइड में है एक राइट साइड वाला है यह और भी अच्छा है यहां पे भी लाइटिंग वी बहुत अच्छा आएगा भी मैं बाद मैं आपको दिखाऊंगा अभी थोड़ी की रोशनी है तो इसलिए लाइटिंग वी अभी दिख नहीं रहा है साथ करवजया जीए साथ या साथ या आर्ट के अफ्रोक्स आ सकते हैं यह देखो कितना अच्छा भी होगा है वंजली वजा है शोरा लम्मे देया है वंजली वजा शोरा है यहां यहां पर बिल्डिंग को नहीं है हैं बुर्ज गलीफा का लुक दिया हुआ है अब देखो यहां पर लाइटिंग व्यू कितना अच्छा आ रहा है पहले दिन को यहां पर इतना अच्छा नहीं आ रहा था अब देखो यहां पर कितनी अच्छी लाइटिंग है यह देखो बाहर से मैं आपको बाद में दिखाऊंगा बाहर का एरिया काफी अच्छा लग रहा है जैस जैसे तोड़ा अंधेरा होता जाएगा वैसे वैसे आपको नाइट व्यू बहुत अच्छा देखने को मिलेगा बच्चों के लिए फुल मस्ती है यहां पर बच्चों के अंटर्टेन्मेंट के लिए बहुत सारी चीज़ा है यहां पर यह देखो कार में राइट कर सकते हैं यह देखो बच्चे कैसे जूड रहे हैं अब खाने का टाइम हो चुका है खाने में हमें लग रहा है यह माचल स्पेशल सिड्डू 160 में मिल रहा था है सिड्डू का मैंने ओर्डर दे दिया है थोड़ी देर में सिड्डू बनने वाला है मैं आपको दिखाऊंगा सिड्डू कैसे होती है माचल सिड्डू यहां पर सिड्डू बन रहा है तो यह मारा सिड्डू बन किया गया है यह बेखो यह काफी डिलिशियस सिड्डू होने वाला है यह बेखो यह मैं अब यहां पर आगया वो डांसिंग जोन में यहां बच्चों के डांसिंग का जोन है बच्चा यहां पर डांस कर रहा है यह आपि मस्टी किनने का जोने बिच्चों के लिए किसी की आप आगा आप ए मेरा बेरा हूल गाना वह लागु पे बिंदा का सम्हारी सिखाए कि लागी दिनेख्ट्टा पाडी विए ना दी भूबन ही जोय करते है दी Mr. DJ of the volume with that song नेख्ट कि देखिने विए कि यह देखो काईज कितना अच्छा विवा रहा है लाइटिंग पर बहुत जबदस्त काम किया गया है यह देखो कि यह देखो कितना अच्छी लाइटिंग है कि यह देखो जब हार का राच जाना कि यहां कि यह देखो कितना अच्छी लाइटिंग है यहँआ भी वाउ